आपका एक बार फिर स्वागत है और राजनीती सास्त की सिरुवात करते हैं अमर बाड़ा के उपचुनाओं से अमर बाड़ा उपचुनाओं के लिए सीम मोहन यादब ने कमान सभाल लिया बंसल न्यूस से एक्सक्रीब चर्चा में उन्होंने बीजेपी कायर करता को आगहा किया है सियम यादब ने कहा है कि कायर करता आखरी बोट पढ़ने तक सचीत रहे कॉंग्रिस कुछ भी कर सकती है एनिकेन प्रकारेंड कुछ भी कर सकती है कॉंग्रिस अमरवाड़ा उप्चुनाओ को लेकर सियम मोहन यादब से बात की हमारे महा कोशल के बीरो निशान पिशे इस वक्त अमरवाड़ा में मेरे साथ मौझूद है मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादब जी जो यहां अमरवाड़ा में इस्थानी अपने जो संगठं के पदाधिकारी हैं उनके परिवार के बीच पहुँचे हैं ब्रिकफास्ट के लिए भेंट के लिए और सबसे खास बात ये रही कि अमरवाड़ा उप्चुनाओ के दर्मियान आज रात उन्होंने यहीं पर विश्राम किया आज का सूरज उन्होंने अमरवाड़ा में ही देखा सर सबसे पहले आज की जो सुबह है अगर मैं पूरे एलेक्शन के परिप्रेक्ष में बात करूँ तो अमरवाड़ा के लिए भी क्या एक नया सूरज उगने वाला है भविश्र में निश्रित रूप से अमरवाड़ा भाजपा के साथ जुड़ रहा है मुझे इस बात की प्रसंदता भी है कि मैं अमरवाड़ा के लोगों के बीच बीते चोईस घंटे से हूँ और जिस प्रकार से प्रेम उमड रहा हर तरफ से मैंने लगबग आठ दस अलग-अलग बेठके की है और हर बेठक से जो सुर निकल के आया है वो ये सुष्वी प्रदानलंत्री के काम से प्रसंदता का है राज्यसरकार के काम से भी प्रसंदता का है और खास करके बजट जो प्रस्तुत हुआ है ओर छिदवाड़ा के कामों को गती मिली उधारण के लिए यहां की सड़के, यहां की सिचाई की परियोजना है, यहां के मेडिकल कॉलेज के लिए सो करोड, लगबग दो हजार करोड से जादा के कामों की स्वीकृतियां बजट में आ चुकी है तो सभाई की रूप से उसका एक अनुकूल असर आता है, और इसलिए मैंने अपने बोलने के बज़ाए लोगों से पूछा, उनने बजट को पढ़ा है क्या, बजट को देखा है क्या, बजट को सुना है क्या, सब ने अपनी अपनी प्रतिकरिया बहुत अच्छे से दी, कोई मेरे अपने कारेकरतों को सतर के किया है, कि जब तक चुनाओं में आखरी वोट नहीं पड़ जाए, तब तक हमको सांती से नहीं बेटना है, वो अपना कोशिश करेगी को ये इनके प्रकारण उनका अपना बचाओ करे, लेकिन जनता का अगर धिंग से वो डलवा लेंगे, तो मेरे समझता हूँ कि अभी तक के सारे रिकार्ड हम तोड़ेंगे, आप बैक टू बैक बैठके कर रहे थे विभिन सामाजिक संगठनों के साथ, वियापारिक संगठनों के साथ, आज भी आपके लगातार प्रोग्राम शेडियूल है, आपको किस तरीके का रिस्पॉंस मिल रहा है, आप क्या फील कर पाए, क्या गंध कर पाए, कि ऐसा लगा कि अमरवारा क्या सोचता है, और आप जिस दिशा में सोचने हैं, क्या उससी दिशा में सारी चीज़ा जाती दिख रही हैं? मैंने बताया ना, बजेट की रियक्सन ही बता रही है अपने आप में, कि वो जन्ता ने तरह कर लिया है, कि यहां का अगला विदा है, कोन होगा, वो भाजपा का होगा, यह दिखाई दे रहा है। मैंने बड़ी कामिया भी आपने लोग सभा जुनाओं में हासिल की है, तो अब उसके बाद चैलेंज खुद के ही सामने खुद के लिए है। हमने तो एक ही बात कही कि जो जन्ता का रिस्पांस आ रहा है, वो पाजिटिव है। कांगरेस क्या कर रही है, कांगरेस जने, लेकिन भाजबा का कारेकरता उत्सा उमंग के साथ, अपना वोट आखरी तक डलवाई है, हमने अगरह किया और मुझे इस बात का संतोस है। क्यामरमिन शंकर भागड़े के साथ, निशानत पिसेन, बंसल यूज, अमरवाडा।